Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर करूँगी जो बहुत ही झटपट बन जाती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनती है। फ्रेंड्स, हमारे घर में ज़्यादातर बच्चे किसी भी सब्जी को हम बना कर देते हैं तो खाने से मना करते हैं, ये भी पसंद नहीं वो भी नहीं। तो आज इस नाश्ते में आपको बताऊंगी कि आप किसी भी वेजिटेबल को फाइन चॉप करके ग्रेट करके अप्लाई कर सकते हैं और बच्चे प्यार से खा लेंगे और मना भी नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर न्यू तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप करे पूरा वॉच करना जिससे कुछ भी मिस ना हो। और फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आप किसी भी वेजिटेबल को अप्लाई कर सकते हैं अपने मनपसंद। फ्रेंड्स, मैंने ये हाफ गोभी का भी हाफ पीसेस मैंने यहाँ ग्रेट करके लिया है। ये हाफ पीस है और उसका भी हाफ मैंने यहाँ ग्रेट करके लिया। आप जितनी क्वांटिटी बनाए उतनी क्वांटिटी में ले सकते हैं और किसी भी मनपसंद वेजिटेबल को यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप अपनी ऑप्शनल है। और मैं इसमें हाफ टी स्पून जितना नमक डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी जिससे इसमें जो मॉइस्चर हो रिलीज हो जाए। उसे दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। जो भी मॉइस्चर होगा होगा वो रिलीज हो जाएगा। फिर हम इसको निचोड़ कर निकाल लेंगे जिससे ये चार मीडियम साइज़ के आलू जिसे मैंने बॉयल करके ले लिया है। फ्रेंड्स, आप जितनी क्वांटिटी में वेजिटेबल का रखें उस हिसाब से आलू की क्वांटिटी रखें। ये पौन कटोरी दही, ये दही फ्रेश है फ्रेंड्स, ज़्यादा खट्टे दही का यूज ना करें नहीं तो हमारा नाश्ता खट्टा हो जाएगा। दो मीडियम साइज़ के प्याज इसे मैंने ऐसे फाइन चॉप करके ले लिया है। दो हरी मिर्च। फ्रेंड्स, आप बच्चों के लिए स्पेशली बना रहे हैं तो स्किप कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, तीखी वन टेबल स्पून जितना लाल मिर्च। फ्रेंड्स, मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखें जितना तीखा खाते हैं। ये एक सैसे ऑरिगेनो है। फ्रेंड्स, आप इसकी जगह काली मिर्च पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। एक सैसे इनो, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये पौन कटोरी फ्रेंड्स चावल ऐसे मैंने दो तीन पानी से धोकर इसको मैंने आधा घंटा के लिए भिगोकर रखा था जिससे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। फ्रेंड्स, आप एक घंटा भी भिगोकर रख सकते हैं जिससे अच्छे से ये सोख हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। और मैंने फ्रेंड्स इस साइड से इसको ग्रेट किया है। अब इसको दस से पंद्रह मिनट हो गया। अब इसको निचोड़ लेंगे हम और इसका जो भी मॉइस्चर है वो निकाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारा मॉइस्चर होता है पत्ता गोभी में। और इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स, क्योंकि गोभी मैंने अच्छे से वॉश करके लिया था। तो इस पानी को हम जब चावल ग्राइंड करेंगे तो उसमें यूज कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इतना पानी निकला है। अब इसको हम चावल में डाल देंगे और इसी से हम चावल अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा हमारा। अब इसमें तोड़कर आलू को डाल देंगे जिससे ग्राइंड करने में आसानी हो। अब इसको हम स्मूथ ग्राइंड कर लेंगे। अब देखिए मैंने इसमें पत्ता गोभी डाल लिया है और जो मैंने ग्राइंड किया है चावल का मिक्सचर उसको डाल लेंगे। अब मैं वन टेबल स्पून जितना दही बचा लिया है फ्रेंड्स, मैंने पूरा दही नहीं डाला है, ज़्यादा है क्वांटिटी में ये।
अब इसमें लाल मिर्च पाउडर को डाल देंगे, हरी मिर्च को डाल देंगे जो बारीक कट करके रखी थी, और इनो डाल देंगे, नमक को डाल देंगे। फ्रेंड्स तीखा आप अपने अकॉर्डिंग ही रखें, बच्चों के लिए स्पेशली बनाए तो तीखा कम ही रखें। कटे हुए प्याज को डाल देंगे, हरी धनिया को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने तीन से चार मिनट फेंट लिया है अच्छे से। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अभी इनो को डालेंगे। फ्रेंड्स इनो को हम पहले यूज नहीं करेंगे, नहीं तो इसका जो एक्टिवेशन वो ख़राब हो जाता है। इसको जस्ट डालकर हमें बस मिक्स करके जिससे फॉर्मेट हो जाए और हम इसको तुरंत बना लेंगे नाश्ता को, इसीलिए बाद में ही डालें। अब मैंने गैस को ऑन कर लिया, गैस के फ्लेम को हाई रखा, उस पर तवा को रख दिया। फ्रेंड्स आप ये चीज़ फोकस करें, नॉन स्टिक पैन या नॉन स्टिक तवे का ही यूज़ करें जब भी इस नाश्ते को बनाएं, लोहे के तवे पर ना बनाएं। अब इसको हम ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे और गैस के फ्लेम को हाई रहने देंगे। अब इसमें टू टी स्पून जितना हम नाश्ता को डालकर फैला देंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं फैलाएंगे फ्रेंड्स, हम थोड़ा थिक ही रखेंगे। अब गैस के फ्लेम को फ्रेंड्स मीडियम कर देंगे हम और इसको कवर कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकने देंगे एक से दो मिनट, उसके बाद ही चेक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमें एक से डेढ़ मिनट हो गया है। एक बार चेक कर लेते हैं कि नाश्ता हमारा कुक हुआ कि नहीं। देखिए अच्छे से कुक हो गया। अब इसको पलट देंगे हल्के हाथों से साइड से निकाल कर। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने दोनों साइड से सेक कर निकाल लिया प्लेट में, हमारा नाश्ता रेडी। अब दूसरा ऐसे ही फैला देंगे और गैस के फ्लेम को पहले हाई रखेंगे, तवा को फुल फ्लेम पे हीट करेंगे और फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसको पकाएंगे। ये देखिए मेरा दूसरा भी रेडी हो गया है। देखिए फ्रेंड्स आपको निकालने का तरीका बताती हूँ। अगर आप ऐसे नहीं निकाल पाते, इसको प्लेट को रख के आप इसको पलट दीजिए, आसानी से निकल आएगा। इसको मैंने प्लेट कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स मैंने टमाटर की चटनी और दही के साथ सर्व किया। आप इसको सॉस के साथ या विदाउट ऐसे भी, इसमें सारे वेजिटेबल हैं और नमक और सभी चीज़ें हैं, तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स अगर मेरी नाश्ता की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स वीडियो को बिना स्किप करे पूरा ही वॉच किया करें, जिससे कुछ भी मिस ना हो जब भी आप रेसिपी को बनाएं। देखिए फ्रेंड्स लग रहा है ना कितना डिलीशियस। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खाकर एंजॉय कर सकते हो और बहुत ही सॉफ्ट होता है, आप इसको कोई भी खा सकता है। ये देखिए फ्रेंड्स आप इसको कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। Thank you so much all, thanks for watching my video.